हेलो फ्रेंड्स, मैं Harmeet Thapar hashtag Indiadreams channel में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं टू वेज सोया चाप टिक्का की रेसिपी, जिसको हमने बिना अवन बिना तंदूर के खास आपके लिए बनाया है, वो भी दो तरीकों से, ताकि आपको कोई भी परेशानी ना आए इस आसान टेस्टी लजीज रेसिपी को एंजॉय करने में। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना।
Soya chaap tikka बनाने के लिए हमने लिए हैं छः पीस सोया चाप के। ये फ्रोजन सोया चाप है। गैस पर पानी रख देंगे उबलने के लिए और थोड़ा सा नमक डाल देंगे उसमें। पानी उबलने लग जाए तो अब हम इसमें डाल देंगे सोया चाप के पीसेस। सोया चाप के पीसेस को थोड़ी देर पहले ही फ्रीज़र में से निकाल कर रख ले, कम से कम आधा पौना घंटा। सोया चाप को मीडियम टू हाई फ्लेम पर कम से कम 10 से 15 मिनट बॉईल करते जाना है। 15 मिनट हो गए हैं, अब गैस बंद कर देते हैं। नीचे उतार लेंगे और पानी में से निकाल देंगे इन्हें। अब चाप को थोड़ी देर ठंडी होने के लिए साइड में रख देते हैं। और ये चाप टिक्का बनाने के लिए वुडन स्टिक्स हैं जो कि आसानी से बाजार में मिल जाती हैं। इन्हें पानी में भिगो कर रख देंगे और तभी निकालेंगे जब हमने इन्हें यूज़ करना है। और ये हैं थोड़े से मसाले जो कि हम सोया चाप को मैरिनेट करते समय डालेंगे। आप इन मसालों को अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये सबसे पहले है कसूरी मेथी दो टेबलस्पून, हल्दी पाउडर है वन फोर टेबलस्पून और नमक लेंगे हम स्वाद अनुसार। काला नमक लेंगे वन फोर टेबलस्पून या स्वाद अनुसार। गरम मसाला लेंगे वन टीस्पून और धनिया पाउडर भी वन टीस्पून लेंगे। अमचूर पाउडर लेंगे वन टेबलस्पून। पीली और सफ़ेद मिर्च ऑप्शनल है, दोनों one fourth one fourth teaspoon लिए। साइड में रख देते हैं हम मसालों को। और काफ़ी समय हो गया है, सोया चाप भी ठंडी हो चुकी है। अब इसमें से स्टिक्स निकाल लेंगे। स्टिक्स आसानी से निकल रही हैं तो इसका मतलब ये अच्छे से कुक हो गई हैं। और अगर आपकी स्टिक्स नहीं निकल रही हैं तो थोड़ा सा आपको पकाना पड़ेगा इन्हें। अब सोया चाप को टुकड़ों में काट लेंगे। बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़े भी नहीं काटने और बड़े भी नहीं होने चाहिए ज़्यादा। और ये आप देख रहे हैं, ये लेयर दिख रही है हमें, तो ये अच्छे से कुक हो चुकी हैं। इनकी सारी लेयर्स अच्छे से खुल गई हैं, तो इनमें अच्छे से मसाले अंदर तक चले जाएंगे। अब बॉल में डाल देंगे चाप के टुकड़ों को। और अब हमने इसमें प्याज डाल दिए हैं। प्याज के साथ ही हम इसमें डाल देंगे टमाटर और शिमला मिर्च भी।
टमाटर का हमने ऊपर वाला भाग ही डाला है, अंदर के बीज वगैरह ना डालें। थ्री फोर्थ कप इसमें दही डाल दी है और थोड़ी सी मलाई डाल दी है, चार चम्मच के करीब। थोड़ी सी मेयोनीज डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट वन टेबलस्पून। और अब ये मसाले डाल देंगे जो हमने पहले से प्लेट में रखे हुए थे। और साथ ही डाल दिए इसमें थोड़ा सा किचन किंग मसाला, सब्जी मसाला, तंदूरी मसाला और पाव भाजी मसाला। थ्री फोर्थ कटोरी के करीब इसमें भुना हुआ बेसन डाल दिया है, कच्चा बेसन ना डालें। और तीन से चार चम्मच डाल दिया है इसमें सरसों का तेल। पहले तेल को थोड़ा सा गर्म कर लिया धुआँ आने तक और फिर ठंडा करके इसमें डाल दिया है। और अब थोड़ा सा टाइम लगाकर हमें सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद ढककर रख देंगे कम से कम एक घंटे के लिए, साइड में रख देते हैं। और अब चटनी बना लेंगे। Restaurantstyle चटनी बनाएंगे हम। इसके लिए हमने लिया है धनिया एक कप के करीब और वन फोर्थ कप के करीब लिया है हमने पुदीना। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और अब इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, काला नमक थोड़ा सा स्वाद अनुसार, और ये जलजीरा मसाला और ये दही डाल दिया इसमें चार चम्मच के करीब। आधा चम्मच ही डाल दिया इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ी सी मेयोनीज डाल देंगे। मेयोनीज की जगह आप थोड़ी सी मलाई भी डाल सकते हैं। और अब डाल दिया इसमें नींबू का रस। बस अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर तैयार हो गई है, एकदम Restaurantstyle. लगभग एक घंटा हो चुका है। पहले चाप को लगाएंगे स्टिक में और फिर प्याज का पीस ले लेंगे, प्याज के पीस को लगा लेंगे। और प्याज लगाने के बाद ऐसे फिर टमाटर के पीस को लगाएंगे। टमाटर के पीस के बाद अब हम लगा लेंगे इसमें शिमला मिर्च। और फिर से सारी चीज़ों को ऐसे ही रिपीट करेंगे। हम आपको बताना भूल गए थे क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमने चाप वाले बॉल को मैरिनेशन के लिए फ्रिज में रख दिया था सबसे नीचे वाले खाने में, और अभी निकाला है इसे पाँच सात मिनट पहले। और अब हमारी ये स्टिक तैयार है। अब रोस्ट कर लेंगे इन्हें गैस पर। ऐसे ही दो स्टिक्स हमने और तैयार कर ली हैं और अब हम इन्हें रोस्ट करेंगे। आप इन्हें डायरेक्ट गैस स्टोव पर इस तरह भी बना सकते हैं और हम एक दूसरा मेथड भी आपको बताएंगे जिससे आप बिना डायरेक्ट हीट के इन्हें रोस्ट कर सकते हैं। उलटते पलटते इन्हें अच्छे से सेक लेंगे दोनों तरफ से।
चाप स्टिक्स में काफ़ी अच्छा कलर आ गया, दोनों तरफ से ये अच्छे से सीख गई हैं। और अब हम आपको सेकंड मेथड भी बता देते हैं। एक तवा गरम कर लेंगे और उसे ग्रीस भी कर लेंगे। तवे पर थोड़ा सा मक्खन डाल देंगे, बटर यानी बटर पिघल गया है। अब इसमें तैयार की हुई स्टिक्स रख देते हैं soyachaap वाली। ये अभी हमने चार स्टिक्स तैयार की हैं, चारों रख दी हैं तवे पर। इन्हें थोड़ा सा चम्मच से हल्का हल्का ऊपर से प्रेस कर देंगे ताकि डायरेक्ट थोड़ी सी हीट के कांटेक्ट में आ जाए और अच्छे से ये रोस्ट हो जाए। और ये भी अच्छे से रोस्ट हो गई हैं दोनों तरफ से। अब इन्हें सर्व कर लेंगे। सर्व करते समय डालेंगे इनके ऊपर थोड़ा सा पिघला हुआ बटर और थोड़ा सा नींबू का रस। चाट मसाला भी डाल सकते हैं आप।
आप इन चापों को मैरिनेट करते समय ड्राई फ्रूट पेस्ट यानी कि काजू मगज का पेस्ट भी डाल सकते हैं। आप इनको मेयोनीज या मलाई के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching.